हेलो दुस्टो स्वागत करताओ आप सभी का हमारे यूट्यूब चनल मार्टेल मीकैनिक में तो दुस्टो यह देख सकते है माले कंपनी कापिश्टन है और अजके इस वीडियो में हम बात करने वाले है पिश्टन रिंग फीटिंग कैसे करे दोस्तों देख सकते हैं आप जो इन बाग है वहाँ कार्बेटर सप्लायर आता है और नीचे एक्जोस्ट ये माले कंपनी का हीरो सीडी डिलेक्स का पिष्ठान है और देख सकते हैं आप ये है ओईल रिंग जाहा देख सकते हैं आप हलका फुल का दबा के देख सकते हैं आपने देखा होगा कि कई वीडियो में मिकेनिक भाई बोलते है कि डबली बनना चाहिए, एम बनना चाहिए पर मेरा एक्सप्रियंस कहता है कि एम बनना चाहिए ओईल रिग मेंने लगा दी है उसका एम भी बना दिया है देख सकते हैं आप और यह है पतली रिंग देख सकते हैं उसे बोलते हैं ओईल रिंग एक्सपाइंडर जो अपर बाग में लगती है उपर, ओयल रिंग के उपर बाग में लगती है, ये है दूसरी रिंग, जिसे बोलते है ओयल रिंग एकस्पेंडर लोवर, जो ओयल के नीचे बाग में लगती है, ओयल रिंग के नीचे बाग में, देख सकते हैं, मैं आराम से लगा रहा हूँ, जिसे आराम से ये रिंग सकती है यह है लोवर रिंग का कट और राइट में देख सकते हैं यह अपर रिंग का कट ओल रिंग में लगा दी है लोवर और अपर अब आएगी टॉप टू पिस्टन की रिंग देख सकते हैं आप टॉप टू रिंग ब्लेक कलर की साइज में थोड़ी बड़ी होती है देख सकते हैं तो दूस्तों आप पूरा वीडियो एंड तक देखिए मैं यह दोनों रिंग लगा देता हूँ और अगर आपको फिर भी समझ नहीं आया तो एंड में में मारकर से समझ देखिए दूगा अगर दूस्तों आपको फिर भी समझ नहीं आया कि मैंने रिंग कैसे लगाई तो मैं फिर से समझा देता हूँ मांक करके सब्सक्राइब यह मांक किया मैंने एम बनना चाहिए और यह जो पत्ती वाली रिंग थी वैंद इसका कट और यह तौफ तैवल का कट तो देख सकते हैं एक और ंइट में एक सक는 है और देख सकते हैं आप उएल रिंग लोवर का कट मिद्र आगे भी देखा को सकते हैं का कट तो इस तरह से पिष्टन रिंग फिटिंग होती है दोस्तों आप इस तरह से रिंग फिटिंग करेंगे तो आपकी गाड़ी कभी भी धुआ नहीं निकल सकती तो दोस्तों मैं सभी रिंग लगा चुका हूँ अब आपको मैं मार्किंग से समझाता हूँ तो दोस्तों देख सकते हैं यह जो मैंने मार्क किया हो एम देख सकते हैं यहां एम होना चाहिए देखिए और इन पार्ग जो मैंने पहले ही बूला था आपने एम होना चाहिए इन पार्ग में अब ही मैं आपको पूरी तरह से समझाता हूँ यहां जो मैंने ओयल रिंग कट दिखाया था जो पटली वाली रिंग था वह एक कट होना चाहिए ओयल रिंग का कट और राइट में देख सकते हैं आप यह टॉप वन जो बड़ी बड़ी वाल रिंग थी वो उसका कट इधर होना चाहिए यह सही करो और दुसरी यह उसके सामने टॉप टू रिंग टॉप वन और टॉप टू रिंग देख सकते हैं आप सेम टू सेम और यह दूसरी रिंग जो ओयल रिंग अपर और लोवर दोनों का कट देखा दोस्तों आपने यहां बीच में बना और और एकचोस्ट तो दोस्तों यह मैंने बिश्टन रिंग फिटिंग कैसे करते हैं पुरा का पुरा इस वीडियो में बता दिया है अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर